Hello friends, welcome back to my channel. आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज फ्रेंड्स मैं करने जा रही हूँ अपना ब्लॉग शुरू किचन से। जैसे कि आप देख रहे हो स्क्रीन पे मैं बनाने जा रही हूँ सब्ज़ी। आज मैं फ्रेंड्स जो से हरे बैंगन होते हैं लंबे वाले, उसकी सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। ये सब्ज़ी बहुत लोगों को नहीं पसंद होगी, मुझे मालूम है बैंगन बहुत लोगों को नहीं पसंद, लेकिन जिस तरीके से मैं बनाने जा रही हूँ, अगर आप बनाओगे तो आपको और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिए, आपको अच्छे लगे तो मुझे ये बताना। फ्रेंड्स, मैंने ये पाँच छः प्याज पहले बारीक चॉप कर लिए हैं और तेल चढ़ा दिया मैंने ऊपर, जीरा डाला इसके अंदर और प्याज ये बारीक कटा हुआ तो मैंने चॉपर से काटा ये। ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है मेरे पास जो सा, इससे काफ़ी बारीक चॉप हो जाता है टमाटर प्याज और देखने में अच्छा लगता है और खाने में एक जैसा टेस्ट सा आता है दोनों चीज़ों का। कटिंग अच्छी हो सब्जी की तो देखने में भी अच्छी लगती है वो। टेस्ट तो बाद में ही करना है, पहले उसकी शक, कोई भी चीज़ हम पहले उसको देखते हैं तभी यूज़ करते हैं, फिर पता चलता है। ऐसी हर चीज़ का, ऐसी सब्जी का। ये मैं हरी मिर्ची को थोड़ा बारीक काट लूँगी जब मुँह में ना आए, लेकिन मुझे साबुत हरी मिर्ची बहुत पसंद रहती है सूखी सब्जी में डाल के, तो मैंने थोड़ी सी साबुत हरी मिर्ची रख ली है। इसको ऐसे ही मैं फ्राई कर लूँगी सब्जी के साथ ही। और ये काफ़ी सारे टमाटर है, जितने प्याज लिए हैं उससे थोड़े ज़्यादा टमाटर लेके मैंने बीच में से कटिंग कर लिया और सब बीच का जो सा होता है ये जिस पे जड़ जड़ होती है उसको निकाल देती हूँ। प्याज हो और टमाटर हो जो भी, उसकी जड़ हमेशा निकालती हूँ। पहले बचपन में हमारी मम्मा कहती होती थी अगर खाओगे इसकी जड़ पेट, अपने पेट के अंदर ना पौधा लग जाएगा, <laughs> तब से और निकाल देती हूँ। ये देखिए ऐसे चॉप हो गया मेरा इससे। ये देखिए कितना बारीक और बिल्कुल एक जैसी स्लाइस हुई है सारी। बहुत अच्छा ये प्रोडक्ट है और ज़्यादा महंगा भी नहीं है, हंड्रेड या वन फिफ्टी का ऐसे होगा ये। काफ़ी टाइम से मेरे पास है, एग्जीबिशन से लेके आई थी मैं। बहुत भी कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं, टूटना फूटना कुछ नहीं है इसका, बहुत अच्छा निकला ये, काफ़ी साल से है मेरे पास। ये टमाटर मैंने चॉप करके रखे हैं, इसे बारीक काट लिए। अब फ्रेंड्स ये इसमें शिफ्ट कर देती हूँ मैंने थाली में इसको। अभी आते हैं हम बैंगन है, ये मैंने धो के अच्छे से रख लिए हैं, तो इसकी बाहर की डंडी उतार दी है और इसके बीच में चार पीस करके पतले पतले स्लाइस काटने हैं इसके भी। ज़्यादा बारीक नहीं काटूंगी तो बिल्कुल ही भरता सा बन जाएगा वो। मैं थोड़ा मोटा यानी कि देखने में दिखता रहे भी, टेस्ट आते मुंह में बैंगन का टेस्ट आए, तो इसलिए ऐसे बारीक काट लूँ, लंबे स्लाइस कर रही हूँ। इधर हमारा तड़का भी बन गया, प्याज हो गए हैं, टमाटर मैंने डाल दिए इसके अंदर।
ये देखिए, एक जैसा है तो अच्छी लगती है सब्ज़ी, आप जो ट्राई करके ना खट्टी खट्टी टेस्टी लगती है। ये हमारा लगभग हो चुका है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नमक। बेसिक से मसाले जो से डालती हूँ वही डालती हूँ मैं, एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला। मैं तड़के के बीच में गरम मसाला डाल देती हूँ, बीच में अच्छे सब्ज़ी के साथ मिक्स हो जाता है। हरा धनिया, हरे धनिया पाउडर जो है धनिया पाउडर होता है वो डाल देती हूँ साथ में। ये बैंगन हो गए कट और इसके अंदर ऐसे मैं डाल के सारे देखिए स्लाइस एक जैसे अच्छे लग रहे हैं हरे हरे देखने में। तो इसको अच्छे से मिक्स करके इसको ढक देंगे। बिल्कुल इसकी जो सी फ्लेम है बिल्कुल स्लो करेंगे, ज़्यादा तेज़ फ्लेम में नहीं पकाएँगे नहीं तो नीचे लग जाएँगे। तो बिल्कुल सिम करके ना फ्लेम को तो ढक के मैंने रख दिए हैं। उतनी देर में हम अपना आटा बना लेते हैं। फ्रेंड्स मेरे पास ये सब्ज़ी पड़ी थी कल की और रात की दाल पड़ी थी, मैं बच्चे नहीं खाएँगे इसलिए मैं इसको आटे में गूंद रही हूँ। तो मेरा बेटे को बैंगन नहीं पसंद है, वो नहीं खाता है, तो कम खाता है, तो इसलिए मैं उसके लिए ये पराठे बना दूँगी। बाकी हम भी नहीं तो रोटी बना लेंगे इसकी, नहीं तो पराठे के साथ। मैंने नमक, मिर्च और ये ऊपर से डाल दिया है मेथी। उसको बैंगन के साथ पराठे बहुत अच्छे लगते हैं, तो वो पराठे खाएगा बेटा। हमको भी बहुत पसंद आते हैं, सूखी सब्जी हो उसके साथ पराठे, क्योंकि सब्जी बची हुई थी वेस्ट नहीं करनी है, इसलिए मैं आटे में गूंद लेती हूँ। तो भी खुश होके, क्योंकि बासी सब्जी होती है वो एक दिन पुरानी वो खाते भी नहीं अच्छा, खुद को भी नहीं अच्छा लगता, इसलिए मैं आटे में गूंद लेती हूँ इसको। तो अक्सर ऐसे ही होता है, जो बच जाती है मैं उसको आटे में गूंद के बना लेती हूँ। आम घरों में हमारी इंडियंस फैमिली में ऐसा ही होता है, जो दाल सब्जी बच जाती है उससे आटा गूंद के उसके पराठे वगैरह बना लेते हैं। तो ये देखिए हमारे बैंगन हो रहे हैं तैयार। पराठे के साथ खा के देखना बहुत ही टेस्टी लगेंगे। रोटी के साथ नहीं बेटा खाता, पराठे के साथ उसको बैंगन की सब्ज़ी बहुत पसंद है, वो ऐसे खाएगा। अभी इसमें टाइम है, उतनी देर में फ्रेंड्स बर्तन को क्लीन कर देते हैं। बर्तन पड़े हैं सुबह से नाश्ते के, और जो मैंने अभी आटा वगैरह गूंदा सभी इकट्ठे कर रही हूँ। आज हमारी काम के लिए लक्ष्मी नहीं आई है, तो वो हेल्प मेरी बेटी करवा रही है, उधर का काम बेटी कर रही है। तो मैं अपने बर्तन का, किचन का काम मैं संभाल रही हूँ और घर की डस्टिंग वगैरह बेटी कर रही है। तो बेटा बच्चों को भी थोड़ा थोड़ा काम साथ में लगाना चाहिए, तो खुद की भी हेल्प हो जाती है और बच्चे भी सीख लेते हैं। सिर्फ वो झाड़ू लगाएगी और हल्की फुल्की डस्टिंग करेगी, पोछा भी नहीं लगाएगी इतना। वैसे मेरे घर में गंद कम ही पड़ता है कि हमारी चप्पल बाहर की बाहर रहती है और घर की अंदर की दूसरी चप्पल रहती है। तो ऐसे नहीं है बाहर की चप्पल अंदर आ रही है, मिट्टी धूल आ रही है, नहीं, वो कुछ नहीं है हमारे घर में। बाथरूम की चप्पल अलग से है। सभी हमारे पास चप्पल बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा ये नहीं कह रही भी जितने लोग हैं उसे एक आध जोड़ा ज़्यादा ही होगा, भी घर की और बाहर की अलग अलग आती हैं सभी चप्पल्स।
तो फ्रेंड्स, सभी अक्सर काफ़ी लोगों के घर में ऐसी होती है, बाहर की चप्पल अंदर नहीं आती है। तो हम भी ऐसे ही करते हैं, इससे घर भी साफ़ रहता है और बाहर की गंदगी भी अंदर नहीं आती है। बर्तन हो गए हमारे, अभी हम देख लेते हैं सब्ज़ी को। तो ये देखिए, सब्ज़ी काफ़ी हद तक बन चुकी है। इसमें हरा धनिया डाल दिया मैंने। ये देखिए, बैंगन पूरे पक गए हैं हमारे। अब इसको ढक के थोड़ी देर अपनी किचन में क्लीन कर दूँ, कर दिए मैंने। भी जब टाइम रोटी का होगा तो बच्चे आएँगे तो तब उसके साथ साथ हम चपाती बना लेंगे। किचन क्लीन हो गई अभी गैस को मैं बाद में भी दस पंद्रह मिनट में आने वाले हैं तो साथ के साथ गैस वगैरह फिर से क्लीन कर दूँगी। अभी किचन क्लीन हो गई है। अभी सिम पे है सब्ज़ी मेरी थोड़ी सी तो अभी देखो ये बेटी ने कर दिया है क्लीन। मैं दिखाती हूँ आपको, उसने डस्टिंग वस्टिंग बेड अच्छे से लगा दिया सारा। देखिए, ये फ्रेंड्स पौधा रखा हुआ है अंदर मैंने। ये मेरे को पौधे रखने बहुत पसंद है, लेकिन मेरे हस्बैंड नहीं रखने देते, उनको ये होता है मच्छर आ जाएँगे, मच्छर आ जाएँगे। तो इससे मैं इसमें पानी नहीं डालती, काफ़ी कम पानी डालना पड़ता है इसमें स्नेक प्लांट में। तो देखिए फ्रेंड्स, पौधों का भी बहुत बुरा हाल हो रखा है बाहर, क्योंकि सर्दी गई है सभी। देखिए प्लांट्स कोई सूख गए, हमारी तुलसी जी भी एक सूख गई है, एक नई ला के रखी है मैंने। तो अभी लगाऊँगी थोड़े दिन में, थोड़ा मौसम थोड़ा चेंज हो, एक दिन में लगा दूँगी। देखिए पत्ते पीले पड़ गए हैं काफ़ी। इनकी पौधों की, गमलों की सारी सफाई करने वाली, पेंट करने वाला है। जब थोड़े एक दो दिन में टाइम मिलेगा तो इसको भी बाहर का भी सेटिंग करनी है सारी मुझे। आप समझ लीजिए सारे घर की डीप क्लीनिंग होने वाली है कुल मिला के। चलो जी, ये तो हो गया, दिखा दिया मैंने। अब बनाने जा रही हूँ मैं अपने घर के लिए रोटी। बच्चे आ गए हैं, हस्बैंड आ गए हैं, तो ये पहले पराठे बना रही हूँ। तो दाल का आटा गूंदा, जल्दी पराठे भी जल्दी बन जाते हैं, बीच में नहीं लगाती फिर मैं घी, साइडों पे बाहर अंदर बाहर की तरफ ही लगा देती हूँ, अंदर नहीं लगाती हूँ। तो ये बच्चे भी खुश होकर खाते हैं, हस्बैंड को बहुत पसंद है ये पराठे और बैंगन की सब्ज़ी के साथ। और हल्का सा थोड़ा सा दही लेते हैं। पराठे फ्रेंड सर्दियों में बहुत सबको ही बहुत टेस्टी लगती है, मूली के, गोभी के, आलू के। और ये देर लगा दी है मैंने बेटी के लिए थाली, पहले बेटी को दूंगी। तो ये लिखिए वो खाएगी अपना। देखो इसने तो गर्मी बिल्कुल डिक्लेयर कर दी है, उसको गर्मी लगने लगी है। फ्रेंड्स सबका ना ब्रेक ब्रेकफास्ट और लंच वगैरह ख़त्म हो गया, अब मैं हूँ फ्री। अभी फ्रेंड्स मैं दोपहर के टाइम में ज़रूर एक घंटा रेस्ट करती हूँ, क्योंकि दवाई लेके रेस्ट कर ली है। चाय वगैरह शाम उठ चुके हैं, बिस्तर फिर से क्लीन कर दिया है, लगा दिया है। अभी पूजा हो चुकी है, मैं और शिवानी जा रहे हैं मार्केट की तरफ, टेलर को कुछ कपड़े देने स्टिच के लिए, और थोड़ा सा मार्केट भी घुमाएंगे। हमारे यहाँ पे वीकली मार्केट लगती है, ये वही मार्केट है।
यहाँ पे आपको हर तरह का सामान मिल जाता है फ्रेंड्स। कपड़े, जूते, ज्वेलरी, घर से रिलेटेड, किचन से रिलेटेड जो भी सामान आपको चाहिए सब मिल जाता है यहाँ से। कोई ये नहीं होता वीकली बाज़ार है वो सस्ता मिलता है, कुछ थोड़ा बहुत ही फ़र्क होता है, ज़्यादा नहीं है। जैसे आम मार्केट्स में मिलता है वैसे ही क्वालिटी क्वालिटी का फ़र्क होता है हर चीज़ में। तो छोटा मोटा जो सा सामान वो लेना तो हमने ले लिया। तो अभी चलते हैं आगे तक दिखाती हूँ आपको ये मार्केट है। काफ़ी बड़ा बाज़ार लगता है ये, ट्यूसडे मार्केट लगती है। तो बहुत बड़ा मार्केट लगता है हमारे यहाँ पर। देखिए, एक पूरी की पूरी रो स्टार्ट होती है, एंड में जाके ख़त्म होती है, काफ़ी लंबा। आप घूमने जाओगे, एक घंटा कम से कम आपको घूमने में लग जाएगा, ये इतना बड़ा बाज़ार है। दोनों साइड पे बीच बीच में भी लगा हुआ है, साइडों में भी लगा हुआ है। काफ़ी भीड़ अभी तो आज भीड़ कम लग रही है। तो मुझे शॉप पे से कुछ लेना था सामान तो मैंने यहाँ से ही पैक
फ्रेंड्स मैं और शिवानी वापस आ चुके हैं मार्केट से। शिवानी क्या लेके आई हो अपने लिए? दिखाओ।
कटोरियाँ।
कटोरियाँ ये क्या करोगे इसका? फेस पैक लगाने के लिए कुछ। फ्रेंड्स छोटा मोटा ही सामान लेके ये देखिए छोटी बच्ची है इसे खेलेगी और क्या लाए हो आप?
मैं ये लेके आई हूँ।
पर्स। ये थोड़ा पाउच लेके आए इसमें दवाइयाँ वगैरह डाल के लेके आने के लिए।
एक पर्स।
तो दो लेके आई हूँ फ्रेंड्स ऐसे और थोड़ा सा और घर का सामान चाहिए था वो लेके आए हैं। एक आधे छोटा मोटा सामान लेके आए ये डबल साइड टेप है ये लिए और क्या लाए हो आप? हाँ और एक ये है, ये सोप है फ्रेंड इसमें छोटा छोटा इसको खोल के बहुत छोटा साइज़ का है। तो अगर हम सफ़र में जाते हैं कहीं पे तो इस, वो बहुत यूज़ होता है इसमें रास्ते में। ये छोटा मोटा सामान लेके आई हूँ, कुछ ज़्यादा नहीं लेके आई। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करती हूँ। कल मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय। अपना बहुत सारा ध्यान रखिए सबको। जय माता दी।